जय श्री राम। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, ज्योतिष और विवाह इस विषय पर एक लंबी सीरीज हमने बनाई है। काफी सारे वीडियोस उस पर आए हैं जिनके टाइटल अभी आप इधर उधर देख रहे होंगे। इसी श्रृंखला में आज हम बात करेंगे कुंडली देखकर कैसे बताया जाता है कि विवाह लेट होगा या जल्दी। इससे संबंधित कई सारे नियम हैं, उन्हीं में से एक बहुत महत्वपूर्ण नियम आज मैं आपके साथ साझा करने जा रहा हूँ, जो मैंने जितनी कुंडलियों पे लगाया अभी तक भगवान की कृपा से अच्छा रिजल्ट मुझे मिला है। तो आप देखिए और इसको समझिए। तो विलंब नहीं करते हैं, आइए विषय की ओर बढ़ते हैं। विवाह, शादी एक ऐसा विषय है जो जब तक ना हो तब तक परिवार वाले परेशान रहते हैं, जहाँ तक स्वयं परेशान रहता है अगर किसी वजह से विवाह में विलंब हो जाए तो। और जब हो जाता है तो लगता है कि थोड़ा जल्दी हो गई, वेट करते तो शायद कोई और अच्छा प्रपोजल मिल जाता। ये बहुत एक कॉमन सी बात है जो देखने को मिलती है। विवाह का सही समय क्या होना चाहिए भैया, ये तो देखिए कोई नहीं कह सकता। अलग अलग क्षेत्रों में विवाह के समय में परिवर्तन आता है। जहाँ राजस्थान में शादियाँ थोड़ी जल्दी कर दी जाती हैं, कुछ कम्युनिटी में शादियाँ जल्दी हो जाती है, वहीं आप अगर आसाम, वेस्ट बंगाल की साइड चले जाएं या इवन मेट्रोपॉलिटन सिटी में देखें तो वहाँ पर विवाह की एज अब बढ़ती जा रही है, 28 से 30, 30 से 32, और ये कॉमन सी हो गई है। तो आ, मैं जिस नियम के बारे में बात करने जा रहा हूँ वो ये बताता है कि समाज में जो एज आपकी डिसाइडेड है शादी की, आप उससे जल्दी करने वाले हैं या लेट, या आपको विवाह के लिए वेट करना पड़ेगा जब आप चाहते हैं उसके बावजूद भी, या आपका विवाह बड़ी सरलता से, सुगमता से, समय के साथ हो जाएगा। तो इससे जुड़ा एक नियम है, मैंने जैसे पहले भी कहा, ऐसे कई सारे नियम हैं जिनको हम इकट्ठे चार्ट पर देखते हैं जब कभी भी मैरिज की डेट की बात आती है। उनमें जो एक महत्वपूर्ण नियम है वो मैं आपको बता रहा हूँ। ये श्लोक अभी आपकी स्क्रीन पर आ रहा होगा, अगर हम इसको ध्यान से पढ़ें तो ये क्या कहता है। लग्ने कुटुंबे यदि दार भावे शुभान्वितय शोभन वर्ग युक्ते तदीश्वरे शोभन दृष्ट युक्ते बाले विवादिक माहुरार्य। इसका क्या अर्थ है? हम सब जानते हैं कि सप्तम भाव विवाह के लिए देखा जाता है। विवाह की टाइमिंग हो, विवाह में पार्टनर का व्यवहार हो, इन सब के लिए सेवंथ हाउस देखा जाता है। तो इसमें भी दार भावे शब्द का अर्थ है सप्तम भाव। लग्न जातक को स्वयं को प्रदर्शित करता है। कई केसेस आते हैं जहाँ पे व्यक्ति खुद ही शादी नहीं करना चाहता, वो कहता है पहले मेरा करियर है, एक बार ये पोजीशन अटेन कर लूं तो मैं शादी करूंगा। वहां पे शादी के योग बन भी रहे हो, बार बार भी आ रहे हो, तो अगर जातक ने हाँ नहीं करी है तो फिर शादी कैसे होगी? जबरदस्ती तो आप बिठा नहीं सकते। तो लग्न, कुटुंब स्थान। अब देखिए कुटुंब स्थान जिसे दूसरा भाव कहते हैं, क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि ये जो भाव हैं, ये ये तीनों भाव कुटुंब परिवार में, हमारे भारतीय संस्कृति में तो जब जीवन साथी आता है या आप किसी के घर जाते हैं तो आप केवल एक व्यक्ति के साथ नहीं जुड़ते, उस पूरे परिवार के साथ जुड़ते हैं। उनके कल्चर, उनके रीति रिवाज और सारी चीज़ों के साथ कनेक्ट होना पड़ता है। तो इसलिए इन तीन भावों के बारे में यहाँ बात कही गई। क्या बात कही गई? लग्ने कुटुंबे यदिदार भावे शुभान्विते शोभन वर्ग युक्ते तदीश्वरे शोभन दृष्ट युक्ते बाल्य विवादिक माहुरालय। मतलब क्या है कि यदि इन भावों में शुभ ग्रह बैठे हों, यदि इन भावों में जो ग्रह बैठे हैं वो शुभ वर्गों में हो, शुभ वर्गों में मतलब डिविजनल चार्ट में वो अच्छे वर्गों में। मैं अभी एग्जाम्पल चार्ट दिखाऊंगा, उससे आपको ज्यादा क्लियर हो जाएगा, क्योंकि जब थ्योरी पढ़ रहे होते हैं तब बात अलग होती है, जब कुंडली आती है तो फिर समझना पड़ता है कि नियम कैसे लगाने। तो आ, शोभन वर्ग युक्ते तदीश्वरे मतलब उस भाव के लॉर्ड, ईश्वर बोलते हैं स्वामी को, तो उन भावों के स्वामी भी यदि शुभ शोभन युक्त और दृष्ट हो, मतलब शुभ ग्रहों के प्रभाव में हो, तो बाल्य विवादिक माहुरालय, बाल्य अवस्था में ही विवाह हो जाता है। अब भाई आज के टाइम में बाल्य विवाह अगर आप या चाइल्ड मैरिज के लिए जाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है जेल हो जाएगी, तो आ, इस नियम को वैसे तो नहीं लगा सकते, लेकिन हाँ जल्दी विवाह जरूर हो जाता है। तो मैं दोबारा बोलूंगा, आपने क्या करना है, आपको देखना है कि लगन में कौन है, सेकंड हाउस में कौन है और सेवंथ हाउस में कौन है। अगर वहां पर शुभ ग्रह बैठे हैं तो ये जल्दी विवाह के सूचक है। पर केवल इतना ही नहीं, वो जो तीन ग्रह वहां बैठे हैं क्या वो नवांश कुंडली में शुभ राशियों में गए, इसको चेक कर लीजिए। और इन घरों के मालिक भी यदि शुभ भावों, शुभ ग्रहों से दृष्ट हैं, युत हैं, तो यकीन मानिए कि आपकी कुंडली में जल्दी विवाह के योग है। जैसे एक, एक एग्जाम्पल चार्ट लेते हैं, ये जो चार्ट अभी आपकी स्क्रीन पर आ रहा है ये 5 सितंबर 1973 का है, आठ बजकर उन्नीस मिनट का जन्म है सुबह का, और सेंट लुइस मिसौरी यूएसए। इस कुंडली में अगर आप ध्यान दें तो लग्न में शुक्र और बुध है, यानी दो शुभ ग्रह। सेकंड हाउस में चंद्रमा है, अगेन एक शुभ ग्रह। सप्तम भाव में बृहस्पति है, वो भी शुभ ग्रह काउंट होता है। यद्यपि यहाँ पे गुरु नीच का है, पर फिर भी शुभ ग्रह शुभ ग्रह है। हमें यहाँ पे इस नियम के अनुसार शुभ ग्रहों को देखना है। अब ये देखते हैं कि ये तीनों ग्रह, ये तीनों ग्रह नवांश कुंडली में क्या शुभ राशियों में गए। शुभ राशियां कौन सी होती हैं? शुक्र की राशियां, बुध की राशियां, चंद्रमा की राशियां, गुरु की स्वयं की राशियां। अगर इनमें अगर आपके ग्रह गए हैं ये तीनों जो वहां बैठे हैं, तो ये एक अच्छा संकेत है जल्दी विवाह का। अब वहां पर आते हैं, आ, देखते हैं जन्म कुंडली में क्या दिखता है। लगन में बैठा जो शुक्र था वो नवांश कुंडली में तुला में चला गया। तुला यानी शुक्र की राशि, सौम्य राशि। लगन कुंडली में जो बैठा बुध था वो नवांश में कन्या का हो गया। अगेन अपनी राशि का तो हुआ ही, पर शुभ राशि, हमें अपनी राशि से मतलब नहीं है यहाँ पर, हमें ये देखना है कि वो शुभ राशि में जाना चाहिए।
इसके बाद हम बृहस्पति की बात करते हैं। बृहस्पति मिथुन में है, अगेन एक शुभ राशि। चंद्रमा जो कि सेकंड हाउस में बैठा है वो धनु में है, एक और बार वो शुभ राशि। इसके बाद इन घरों के मालिकों पर भी एक बार नजर डाल लीजिए, ये भी अगर शुभ में हो जाए तो बहुत ही जल्दी शादी हो जाती है, मतलब इनके ऊपर अगर शुभ ग्रहों का प्रभाव। यहाँ पर लगन का स्वामी चंद्रमा है, आ, उस पर कोई शुभ ग्रह की दृष्टि नहीं, यहाँ पे तो शनि की दृष्टि है। जन्म कुंडली की बात कर रहे हैं हम, वहां पे शनि की दृष्टि है। सेकंड लॉर्ड बनता है सूर्य, वो शनि केतु के साथ है द्वादश में। सप्तम भावाधिपति बनता है शनि, अगेन वो केतु और सूर्य के साथ है। तो यानी स्वामियों पर आके स्थिति कुछ बहुत ज्यादा अच्छी नहीं रही, लेकिन अपार्ट फ्रॉम it बाकी दो नियम पूरी तरह से रहे। इस जातक का विवाह साढ़े तेईस साल की उम्र में हुआ और हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि इनका जन्म स्थान यूएसए है, अमेरिका है, और उस हिसाब से अगर आप साढ़े तेईस साल की बात कर रहे हैं तो जल्दी की बात कर रहे हैं, और वो भी मेल चार्ट। तो भाई यहाँ पर हुआ क्या कि वहां पे जो शुभ ग्रह बैठे हैं, वर्गों में वो शुभ में जाना, ये दिखा रहा था कि इस जातक का जल्दी विवाह होना चाहिए। अभी होता क्या है, ये नियम एक हुआ जिसको हमें समझना है। आपके पास केसेस ऐसे आ सकते हैं, इसी को उल्टा कर दें अगर हम, क्योंकि लेट मैरिजेस के चार्ट बहुत आते हैं। क्या क्या उल्टा क्या करना है, जहां जहां शुभ ग्रह बताए हैं वहां वहां अशुभ ग्रह यानी क्रूर ग्रह बैठे हों। जिन उनका नवांश में सौम्य राशि में बैठने को कहा है वहां वहां क्रूर राशियों में बैठ जाए, तो ये ये इंडिकेट करता है कि मैरिड लाइफ में जरूरी देरी होनी चाहिए, विलंब होना चाहिए। अच्छा, क्योंकि ये नियम शास्त्रोक्त है तो इसको जो हमने उल्टा किया, उल्टा किया मतलब इसके अर्थ का दूसरा मतलब भी निकाला कि अगर ऐसा ना हो तो इसका मतलब देर होनी चाहिए, तो उसका क्या परिणाम रहा वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। ये कुंडली है एक फरवरी उन्नीस सौ तिहत्तर की, तेरह बजकर पंद्रह मिनट दोपहर का जन्म, जम्मू जम्मू कश्मीर का जन्म है इनका। इस कुंडली में अगर आप ध्यान दें तो वृषभ लगन की पत्रिका है, लगन में शनि है, दूसरे भाव में केतु है, सप्तम में मंगल है, अष्टम में चंद्र राहु है और नवम भाव में बुध सूर्य गुरु शुक्र के साथ मौजूद है। अब वही तीन भाव जो पहले हमने देखे, कौन कौन से, लग्न, कुटुंब और दार भाव या दारा भाव, सप्तम भाव, इन तीनों में हमें एक एक पापी ग्रह नजर आया। लग्न में शनि, सप्तम में मंगल और सेकंड हाउस में केतु। प्रॉब्लम तो दिखाता है मैरिड लाइफ में अगर ऐसा कॉम्बिनेशन हो। आप लोगों से भी मेरी यही अपेक्षा है, जो लोग ये वीडियो अभी देख रहे हैं अपनी अपनी कुंडलियों में या अपने परिवार में जिन लोगों की कुंडली में वहां पे तीन शुभ ग्रह हैं या वहां पे अगर क्रूर ग्रह हैं, तो आप अपना अनुभव जरूर साझा कीजिएगा, क्योंकि जितना मैं आपको बता रहा हूँ उतनी हेल्प आप लोगों से भी हमें मिलती है जब ये डिस्कशन होता है। तो आप ज़रूर शेयर कीजिएगा इसका एक्सपीरियंस। एनीवे वापस विषय पर आते हैं, तो यहाँ पे तीन क्रूर ग्रह हैं। अब अगर ये तीनों क्रूर ग्रह नवांश कुंडली में भी क्रूर राशि में जाए तो स्थिति बहुत गंभीर बना देते हैं।
परंतु यहाँ पे क्या हुआ, शनि जो लग्न में बैठा था वृषभ का, नवांश कुंडली में कर्क में गया। सप्तम में जो मंगल बैठा था वो गुरु की राशि में गया। सेकंड हाउस में जो केतु बैठा था वो मेष राशि यानी मंगल की क्रूर राशि में गया। तो out of these three planet two are in benefic navamsha. अगर वो बेनिफिक नवांश में है तो ये जो जितना विलंब ज्यादा दिखता है वो कम कर देते हैं, इतना लंबा अवधि तक वेट नहीं करना पड़ता। वहां बाल्य विवाह काल था तो ये वृद्धा विवाह काल होना चाहिए। तो इस जातक जिसकी आप कुंडली देख रहे हैं उसकी विवाह साढ़े इकतीस साल यानी इकतीस साल पूरा होने के बाद बत्तीसवें साल में। अच्छा, एक और कुंडली मैं आपके सामने अभी रख रहा हूँ, ये है जौनपुर उत्तर प्रदेश की पच्चीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर की। और इस कुंडली में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ और भी एक चीज़ है जो आपको सीखने को मिलेगी। पहले तो वही तीन भाव, वहां देखें क्रूर ग्रह है या शुभ ग्रह, लगन सेकंड एंड सेवंथ, लगन में केतु, सेकंड में सैटर्न एंड सेवंथ में राहु। अच्छा, कोई बात नहीं, कॉमन सी चीज़ है, कई बार हो जाता है। अब हम ये देखेंगे कि इस कुंडली में ये तीनों किसके नवांश में गए। तो शनि is in Pisces, mean राशि में है। राहु जो इस कुंडली में बैठा है सप्तम में, वो कन्या में गया, और जो केतु है वो मीन में आया। तो कुल मिला के सौम्य राशियों में गए। और यहाँ पे एक बहुत खराब बात क्या हुई कि इस कुंडली में शुक्र जो विवाह का कारक भी माना जाता है वो राहु केतु एक्सिस में आ गया, उस पर मंगल की दृष्टि आ गई। मंगल यहाँ पे सप्तमेश है, पर राहु केतु एक्सिस में आ, सप्तम भाव का आना, लगन का आना, लग्नेश के साथ आना, और महत्वपूर्ण यह है कि विवाह के कारक का आना स्थिति को गंभीर बना देता है। यहाँ पे केवल वो एक शुभ ग्रह शुक्र स्थिति को बचाएगा, उसकी संभावनाएं कम हो जाती। इससे पिछली वाली कुंडली में सप्तमेश मंगल स्वयं था। अब हम सामान्यतः कहते हैं सप्तमेश सप्तम में बैठेगा तो अच्छी बात है, है ना, मैरिड लाइफ के लिए इसको अच्छा माना जाता है। लेकिन अगर वो क्रूर होके बैठेगा, क्रूर ग्रह होके बैठेगा और उस पर शनि की दृष्टि आएगी तो स्थिति अच्छी नहीं है। तो वहां पे साढ़े इकतीस साल में जहां विवाह हुआ था, इस कुंडली में विवाह और विलंब से हुआ। ये व्यक्ति अड़तीस साल की उम्र तक विवाह के लिए प्रयासरत रहा, उसके बाद जाके इस जातक का विवाह हुआ। तो आपको ये देखना पड़ेगा कि एक तो वो ग्रह जो है वो क्रूर नवांश में चला जाए तो उतनी स्थिति गंभीर हो जाएगी, उन घर के मालिक अगर कमजोर हो जाए या उन पर भी अशुभ ग्रहों की दृष्टि आ जाए, जैसे इस केस में हुआ। इस केस में अगर आप दोबारा देखें, लगन का स्वामी केतु के साथ था, सेकंड का लॉर्ड जो बना मरकरी वो सूर्य के साथ था, तो तीन ग्रहों में से दो ग्रह यहाँ पर पापी ग्रहों के साथ थे, इस वजह से यहाँ पे विलंब बहुत ज्यादा हुआ। ऐसी ही एक कुंडली अब मैं आपके लिए रख रहा हूं, आप इस कुंडली को ध्यान से देखें।
चौदह नवंबर उन्नीस सौ सतासी का चार्ट है, तीन बजकर पंद्रह मिनट, कुंदाहित झारखंड की कुंडली है। झारखंड की कुंडली है 87 का चार्ट है, कन्या लगन है, लगन में मंगल केतु, सप्तम में गुरु राहु, दूसरे भाव में सूर्य बुध। तो आप जरा इसको देखें और अपनी तरफ़ से बताइएगा कि इसकी शादी आपको जल्दी नज़र आती है या देरी से नज़र आती है। एक बात, यहाँ पे अभी हम दशा नहीं देख रहे हैं, यहाँ पे अभी हम गोचर नहीं देख रहे हैं, कब होगी, कितने, कौन सी तारीख या कौन से महीने में होगी, इन सब चीज़ों में हम नहीं जा रहे हैं। अभी हम सिर्फ़ ये बोल रहे हैं कुंडली देखकर विवाह विलंब से होगा या जल्दी, उसका विचार कैसे करना चाहिए और उनमें प्लानिटरी पोजीशन किस तरह का रोल प्ले करती है। परमात्मा ने चाहा, इसका जवाब पहले मुझे आप कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। परमात्मा ने चाहा तो ऐसे ही और रूल्स के साथ, ऐसे ही और श्लोक के साथ मैं अगली बार फिर आपके सामने हाजिर होऊँगा। अभी के लिए इतना ही रखते हैं। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, आज कुछ नया सीखने को मिला हो, तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। आप यदि इस चैनल पर पहली बार आए हैं, इस वीडियो को हमारे पहली बार देख रहे हैं, तो ज्योतिष संबंधित और जानकारी के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे हमारे और वीडियो जो ज्योतिष से संबंधित है वो आपको मिल सके। अभी के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली बार। जय श्री राम। ऐसा नवांश जो भाग्य बदल सकता है, यदि उसके बारे में जानकारी चाहते हैं तो ऊपर दिए गए इस वीडियो पर क्लिक कर सकते हैं और हमारे लेटेस्ट वीडियो के लिए आप नीचे क्लिक कर सकते हैं। मिलते हैं अगली बार। नमस्कार।